हाय दोस्तों, मैं er.PRAYAG RAJ SHARMA। मैं आज बात करूंगा दोस्तों close graded premix surfacing mixed seal surfacing part 1 के बारे में। दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है दोस्तों। Ministry of road transportation and highway में इसके बारे में बहुत सारी डिटेल्स बताई गई है कि close graded premix surfacing mixed seal surfacing क्या चीज़ होता है, किसे कहते हैं दोस्तों, ये कैसे किया जाता है। तो इसके बारे में पूरी जानकारी जो है दोस्तों ministry of road transportation में दी गई है, बताई गई है। इसमें आप क्लॉज 508 में जाएंगे, उसमें close graded premix surfacing mixed seal surfacing के बारे में डिटेल्स बताई गई है। और नीचे क्लॉज 508.1.1 में उसके बारे में डिस्क्रिप्शन दिया गया है दोस्तों। और इसमें कहा गया है कि the work shall consist of the preparation, laying, compaction of close graded premix surfacing material of 20 mm thickness composed of graded aggregate premixed with a bituminous binder on a previously prepared surface in accordance with the requirements of these specifications to serve as a wearing course। दोस्तों इसमें कहा गया है कि पहले से तैयार सतह पर बिटुमिनस Binder के साथ प्रीमिक्स किए गए ग्रेडेड एग्रीगेट से बनी layer close graded premix surfacing या Mixed Seal Surfacing कहलाती है दोस्तों। और इसमें जिसकी मोटाई जो है 20 mm बताई गई है, 20 mm रखी जाती है। और जो सड़क बन चुकी है उस सड़क की ऊपरी परत में ग्रेडेड एग्रीगेट के साथ और बिटुमिनस Binder के साथ प्रीमिक्स करके दोनों को ग्रेडेड एग्रीगेट और बिटुमिनस Binder के साथ प्रीमिक्स को बिछाने, स्प्रेड करने और कंपेक्शन करके, लेइंग करके, स्प्रेड करके, कॉम्पेक्शन करके जो close graded premix surfacing mixed seal surfacing का कार्य किया जाता है। और इस कार्य में विशेषताओं की आवश्यकताओं को पूरा ध्यान में रखकर यह कार्य किया जाता है दोस्तों। और इसे वेयरिंग कोर्स के रूप में जो है निर्माण किया जाता है। जो रोड पहले से बन चुकी है उसके ऊपर 20 mm थिकनेस की मोटाई में रखा जाता है इसको। Close graded premix surfacing mixed seal surfacing का कार्य किया जाता है। और ये एक वेयरिंग कोर्स लेयर का कार्य करती है दोस्तों, वेयरिंग लेयर का कार्य करती है, वेयरिंग कोर्स सरफेस का कार्य करती है। तो इसके बारे में पूरी डिटेल्स जो है दोस्तों इसमें बताई गई है। इसके बाद दोस्तों इसमें नीचे बताया गया है क्लॉज 508.1.2 में close graded premix surfacing shall be of type A और type B as specified the contract documents. Type A grading is recommended for use in areas having rainfall more than 150 centimeter per year. In other areas type B grading may be used. दोस्तों इसमें बताया गया है कि close graded premix surfacing type A और टाइप बी का होता है, दो प्रकार का होता है ये, टाइप ए और टाइप बी टाइप का होता है, दो प्रकार से होता है। जैसा कि कॉन्ट्रैक्ट में जो दस्तावेज में स्पेसिफाइड किया गया दोस्तों, जैसा कि कॉन्ट्रैक्ट में बताया गया है कि जो भी कॉन्ट्रैक्ट में बताया गया है, टाइप ए बताया गया है या कि टाइप बी बताया गया है Close-graded Premix Surfacing का वर्क, तो यदि हम टाइप ए जब करेंगे तो दोस्तों इसका वर्क जो है वो कहाँ किया जाता है, तो इसके बारे में इसमें बताया गया कि टाइप ए का वर्क जो होगा, यदि प्रतिवर्ष 150 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा वाले क्षेत्रों में टाइप ए से ग्रेडिंग की सिफारिश की जाती है। जो 150 सेंटीमीटर से अधिक जहां पर वर्षा होती है उन क्षेत्रों में टाइप ए की ग्रेडिंग ली जाती है Close-graded Premix Surfacing और Mixed Seal Surfacing करने के लिए दोस्तों। और जहां पर अन्य क्षेत्र जो रहते हैं, जहां कम वर्षा वाले क्षेत्र जो रहते हैं, अन्य क्षेत्रों में टाइप बी की ग्रेडिंग का उपयोग किया जा सकता है। जो टाइप बी की ग्रेडिंग होगी उस प्रकार की ग्रेडिंग जो है वो रखी जाएगी, उसमें यूज की जाएगी दोस्तों। जो भी हम प्रीमिक्स बनाएंगे सर्फेसिंग करने के लिए, Close-graded Premix Surfacing का कार्य करने के लिए, तो उसमें टाइप बी का यूज किया जाएगा। और जहां पर 150 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा होती है, प्रतिवर्ष 150 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा होती है, उन क्षेत्रों में टाइप ए की ग्रेडिंग रखी जाएगी। उसी ग्रेडिंग के हिसाब से Close-graded Premix Surfacing और Mixed Seal Surfacing का कार्य किया जाएगा दोस्तों। और इसमें आगे बताया गया कि इसमें कौन कौन सा मटेरियल यूज किया जाता है दोस्तों। तो इसमें क्लॉज 508.2 में मटेरियल्स के बारे में बताया गया है। पहला मटेरियल जो इसमें यूज किया जाता है दोस्तों वो Binder है। Binder के बारे में क्लॉज 508.2.1 में बताया गया कि the previous provisions of clause 5101.2.1 shall apply. दोस्तों इसमें कहा गया है कि जो क्लॉज 5101.2.1 है वो जो है इसमें उसके प्रोविजंस जो है वो लागू किए जाएंगे, इसमें अप्लाई किए जाएंगे Binder कंटेंट सेलेक्ट करने के लिए जब भी हम Close-graded Premix Surfacing और मिक्स सील्ड सर्फेसिंग का कार्य करेंगे दोस्तों। इसके बाद दोस्तों इसमें जो दूसरा मटेरियल है वो Coarse Aggregate जो हम लेंगे इसमें ग्रेडेड एग्रीगेट, वो क्लॉज 508.2.2 में उसके बारे में इसमें बताया गया है कि the provisions of clause 511.1.2.2 shall apply. दोस्तों इसमें कहा गया है कि जो क्लॉज 511.1.2.2 में जो प्रोविजंस, जो प्रावधान बताए गए हैं वो सभी प्रावधान इसमें अप्लाई किए जाएंगे Coarse Aggregate सिलेक्शन में दोस्तों। जब भी हम Close-graded Premix Surfacing या Mixed Seal Surfacing का कार्य करते हैं तो जब हमको Binder सेलेक्ट करना पड़ता है कि किस प्रकार का Binder लेना है तो वो क्लॉज 5101.2.1 से सेलेक्ट किया जाएगा। और जब भी हमको Coarse Aggregate सेलेक्ट करना है कि इसमें कौन सा Coarse Aggregate हमको लेना है Close-graded Premix Surfacing और Mixed Seal Surfacing करने के लिए दोस्तों, तो इसमें इसके जो प्रोविजंस हैं वो क्लॉज 5111.2.2 में जो भी इसमें प्रोविजंस बताए गए हैं वो सभी अप्लाई किए जाएंगे इसके लिए।
तो इस प्रकार से दोस्तों आपको समझ में आया होगा कि Close-graded Premix Surfacing या Mixed Seal Surfacing क्या कहलाता है दोस्तों। तो जब भी जो रोड सरफेस होता है, जो रोड की ऊपरी परत होती है, जब रोड तैयार हो जाती है पूरी तरह से, तो उसके ऊपर जो 20 mm का एक वेयरिंग किया जाता है, उसके ऊपर एक सरफेस चढ़ाई जाती है, जो लेयर बनाई जाती है, वो बेयरिंग कोर्स जिसको हम बोलते हैं दोस्तों। तो इस प्रकार की सरफेस को दोस्तों Close-graded Premix Surfacing या Mixed Seal Surfacing दोस्तों कहा जाता है। और उसके लिए दो टाइप की जो है ग्रेडेड एग्रीगेट का यूज किया जाता है, टाइप ए और टाइप बी, और दोनों का उपयोग कहाँ कहाँ करना है दोस्तों, इसके बारे में पूरी डिटेल्स जो है इसमें बताई गई है। तो उम्मीद है कि आप लोगों को समझ में आया होगा कि Close-graded Premix Surfacing और Mixed Seal Surfacing का वर्क किस तरह से किया जाता है और इसका इस्तेमाल कहाँ होता है दोस्तों। और ministry of road transportation and highway में जो इसके बारे में डिटेल्स बताई गई है वो भी बहुत सारी है, जो इसके नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे।